हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप सब? आयु आप सब अच्छे हो, आप सभी की तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों मेरा नाम है Vikrant and welcome to your YouTube channel kanpurwala vikrant। दोस्तों SSC CGL का एग्जाम डेट आ चुकी है, 11 मार्च से हमारे सीजीएल के एग्जाम होने वाले हैं। और अभी से अगर देखा जाए तो होली और ये होली के एक दो दिन अगर हम हटा दें तो लगभग लगभग हमारे पास 20 दिन बचे हैं SSC CGL में। तो आखिरी के 20 दिनों में किस हिसाब से हमारी प्लानिंग होनी चाहिए, कैसे हमें तैयारी करनी चाहिए, कुछ गलतियां होती जिन्हें नहीं करना चाहिए या फिर कुछ ऐसे काम होते जो हमें करने चाहिए जिससे हमारा स्कोर मैक्सिमम तक पहुंच सके। देखो एक बात चलो सब बोलते हुए बात सही भी है कि देखो आपने साल भर पढ़ाई नहीं की, आखिरी के 20-25 दिन पढ़ के क्या कर लोगे, लेकिन अगर आप आखिरी के 20-25 दिन अच्छे से मेहनत कर लो तो आपका जो भी स्कोर आ रहा होगा 110, 120, 130, उसे आप मैक्सिमम तक पहुंचा सकते हो। ध्यान रखो आखिरी का टाइम होता है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आखिरी का एक महीना आपका सिलेक्शन करवा सकता है या फिर आपको सिलेक्शन की दौड़ से बाहर भी निकाल सकता है। तो हम बात करेंगे यहाँ पे चारों सब्जेक्ट की, इंग्लिश की, जीएस की, रीजनिंग की, मैथ्स की। देखो आखिरी के 20 दिनों में हमारा फोकस सबसे ज्यादा तीन चीजों पर रहेगा। पहला है मॉक टेस्ट, दूसरा है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर और तीसरा है रिवीजन। तो इन तीनों को कैसे करना उसके बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मॉक टेस्ट की। देखो मॉक टेस्ट अब आखिरी के अगर 20 दिन बचे तो अभी से आपको डेली एक मॉक टेस्ट देना है और सिर्फ मॉक टेस्ट देना ही देना नहीं है, उसका अच्छे से एनालिसिस भी करना। अगर आपने मॉक टेस्ट तो दिया लेकिन उसका एनालिसिस नहीं किया तो समझ लो मॉक टेस्ट देने का कोई भी फायदा नहीं हुआ। एक इंसान अपने स्कोर को तभी बढ़ा सकता है कि मॉक टेस्ट में हुई गलतियों से वो सीखे और उस पर काम करे। जब वो काम करेगा तो कहीं ना कहीं उसका स्कोर जरूर बढ़ेगा। अगर आप SSC CGL की तैयारी कर रहे हैं तो मॉक टेस्ट देना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सीजीएल के SSC का कोई भी एग्जाम हो, अगर आप उसकी तैयारी कर रहे हो तो आपको मॉक टेस्ट ज्यादा से ज्यादा देने चाहिए। मॉक टेस्ट आप लोग दोगे कहां से? आप लोग Testbook के मॉक टेस्ट दे सकते हो। SSC CGL नहीं, SSC के सारे एग्जाम के लिए Testbook हम लोग को मॉक टेस्ट प्रोवाइड करता है। इनके अलावा भी SSC के अलावा भी बैंक का, रेलवे का, आईबी का, पुलिस का, मतलब अगर आपने कुछ और फॉर्म भी भरे हैं तो उन सबके मॉक टेस्ट भी आपको Testbook में मिल जाएंगे। या आपको मॉक टेस्ट तो प्रोवाइड करते करते साथ में आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी देता है, जिसकी भी हम आगे बात करेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की, तो वो साथ में आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर भी मिलेंगे जिसे आप रियल में मॉक टेस्ट के रूप में दे सकते हो। हम तैयारी कर रहे थे, हमने Testbook के मॉक टेस्ट लगाए तो इससे बहुत ज्यादा हेल्प मिली थी, खासकर आखिरी के दिनों में बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी अगर आप मॉक टेस्ट रेगुलर बेसिस पे दोगे तो। इस समय Testbook का ऑफर चल रहा है जिसमें इनका एक साल का पास जो कि चार सौ रुपए का होता है। अगर आप मेरा कूपन कोड KV10 use करते हो तो उसमें आपको मिलेगा 10% का डिस्काउंट, यानी वो मिलेगा तीन सौ साठ रुपए का। इसके अलावा वो एक साल का पास उसमें छह महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिल रही, मतलब तीन सौ साठ रुपए में आपको मिलेगा अट्ठारह महीने का पास। तो अगर आपको तैयारी अच्छे से करनी है और आखिरी टाइम में मॉक टेस्ट तो देने ही देने होते हैं, या फिर अगर आप किसी और एग्जाम की भी कर रहे हो तब भी आपको मॉक टेस्ट देने ही होते हैं। तो अगर आपको मॉक टेस्ट परचेस करने हो तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से जाके मॉक टेस्ट परचेस कर सकते हो। अब बात करते हैं दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, वो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, जिसका अभी मैंने बताया था। दो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम आपको ये बताएंगे कि एग्जाम में अभी तक क्या आ रहा था और क्या पूछा जा सकता है। आपको अभी से मान लो अगर आपने अभी तक प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर नहीं लगाए, लगाए तो अच्छी बात है, नहीं लगाए तो कम से कम तीन से चार साल के जितने ज्यादा हो सके उतने ज्यादा करने की कोशिश करना वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
जितने ज़्यादा आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लिए उतना ज़्यादा आपकी हेल्प हो जाएगी एग्जाम। बात करते हैं रिवीजन की। तो रिवीजन ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आखिरी के 20 दिनों में आपको रिवीजन कहीं ना कहीं ज़्यादा करना है। देखो जितना भी आज तक आपने पढ़ा उन सारी चीज़ों को आपको रिवाइज करना है। ऐसा ना हो कि आपने पढ़ा तो था और एग्जाम पर जब आप पहुंचो तो आपको ऐसा लगने लगे यार ये पढ़ा तो था, इसका ए होगा कि इसका सी होगा। ये गलती नहीं होनी चाहिए। देखो जो नई चीज़ पूछी जाएगी वो अगर आप नहीं कर पाते हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, लेकिन जो पुराना आपने पढ़ा है उसमें से कुछ पूछा जा रहा है और आप नहीं कर पा रहे हो, ये बहुत बड़ा पाप हो जाएगा समझो आपसे। तो वो पाप आपको करना नहीं है। उस पाप से बचने का तरीका सिर्फ एक ही है, रिवीजन। जितना ज्यादा बार आपने हजार वोकैब याद की है तो हजार वोकैब को 3 बार, 4 बार, 5 बार, जितना ज्यादा बार पढ़ पाओ उतना अच्छा है आपके लिए। बात कर लेते हैं सब्जेक्ट वाइज कि मैथ्स में कैसे करना है, इंग्लिश में कैसे करना है। तो हम लोग शुरुआत करते हैं रीजनिंग से। देखो रीजनिंग का लेवल आजकल थोड़ा सा अप आने लगा है, तो मतलब हल्के में आप उसे नहीं ले सकते। आपको रीजनिंग की तैयारी करनी करनी होगी और आखिरी के 20 दिन रीजनिंग के लिए सफिशियंट है। मतलब ऐसा नहीं है कि नहीं आपको बहुत ज़्यादा जोर लगाना पड़ेगा, नॉर्मल तैयारी करोगे उसमें भी 20 दिन में आपकी रीजनिंग हो जाएगी। करना क्या, देखो डेली आप मॉक टेस्ट तो लगा ही रहे हो, ठीक है, तो उन मॉक टेस्ट में आपको ये पता चल जाएगा कि कौन सा रीजनिंग का चैप्टर मेरा वीक है। उसे अभी कॉपी में नोट करो। जैसे आपको डाइस में दिक्कत होती है, आपको कैलेंडर में दिक्कत होती है, आपको एबीसीडी वाले क्वेश्चन में दिक्कत होती है, तो आपको क्या करना है, जो जिस भी चैप्टर में दिक्कत हो रही है उस चैप्टर को अलग से पढ़ लेना है, बस इतना आपको करना है। तो उससे होगा कि आपने 20 दिन मॉक टेस्ट दिया, 20 दिन मॉक टेस्ट देने का मतलब आपने 2000 क्वेश्चन लगाए होंगे। अगर रीजनिंग की बात करें तो 500 क्वेश्चन आपने रीजनिंग के लगाए। उन 500 सवाल में वालों 100 सवाल आपको नहीं आते होंगे, उन 100 सवाल में आपको पता चल गया कौन से चैप्टर हमें आते हैं कौन से नहीं आते। सोच के देखो आपने रीजनिंग के 500 सवाल लगाए, उसमें 100 सवाल ऐसे थे जो नए थे, जो आपको नहीं आते थे, और आपने वो भी अच्छे से समझ लिए। तो क्या ऐसा हो सकता है कि एग्जाम में जब सवाल रीजनिंग के आएंगे आप नहीं कर पाओगे? आप 100% कर पाओगे अगर आप इस प्लानिंग के हिसाब से चलोगे तो। अपने वीक एरियाज पे काम करो, गारंटी दे रहा है आपका स्कोर बहुत ज्यादा इंप्रूव होगा रीजनिंग में। बात करते हैं इंग्लिश में। देखो इंग्लिश में तीन चीजें होती है, वोकैब होती है, ग्रामर होती है और कॉम्प्रिहेंशन होता है। सबसे पहले बता दें इस समय स्किप करना है आपको कॉम्प्रिहेंशन वाले पार्ट को। देखो आप मॉक टेस्ट दोगे उसमें आपको पैसेज, क्लोज टेस्ट, पीक्यूआरएस मिलेंगे, वो आप वहां से करो उतना ही ठीक है, अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है। अब रीडिंग अगर आप लोग कर रहे थे पहले तो आप उसे बंद कर दो, क्योंकि आखिरी के 20 दिन में रीडिंग करने से कुछ ज़्यादा खास फर्क पड़ेगा नहीं, तो रीडिंग कर दो बंद। और आपको ध्यान देना सिर्फ दो चीज़ों पर, एक वोकैब और दूसरी ग्रामर। वोकैब की अगर बात करें तो वोकैब में देखो आपने हज़ार वोकैब अगर याद कर रखी है, वन वर्ड या इडियम्स या कुछ भी आपने याद कर रहा था तो उसे तो रिवाइज आपको करना ही करना है, वो तो अलग चीज़ होगी। लेकिन इसके अलावा भी जो हमारा पॉइंट नंबर 2 था प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, आपको प्रीवियस ईयर की सारी वोकैब याद करनी है। देखो ये पॉसिबल है 20 दिनों में बहुत आराम से आप कर सकते हो। आपके पास किरण की किताब हो या आपके पास एमबी पब्लिकेशन की किताब हो या कोई भी किताब हो, उसमें अगर प्रीवियस ईयर की वोकैब दे रखी हो तो उससे आपको रीडिंग करना शुरू कर देना है। अगर 20 दिन है तो आप उससे आराम से 2-3 बार कर सकते हो, समझ रहे हो। अगर आपने, क्योंकि देखो अब यहाँ बात काम नहीं चलेगा, आप 4 घंटे पढ़ाई कर रहे हो, 5 घंटे पढ़ाई कर रहे हो, आप जितना ज़्यादा टाइम दे पाओ अपनी पढ़ाई, क्योंकि आखिरी के 20 दिन है, यही डिसाइड करेंगे कि आपका फ्यूचर क्या होगा SSC CGL में, समझ रहे हो मेरी बात। तो जितना ज़्यादा टाइम आप दे पाओ उतना ज़्यादा अच्छा है। तो ज़्यादा से ज़्यादा वोकैब को रिवाइज करो, ठीक है। 3-4 बार आपने कर लिया तो आपका काम कहीं ना कहीं हो जाएगा, ठीक। और सिर्फ प्रीवियस ईयर एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं। बात करते हैं ग्रामर वाले पोर्शन की। तो ग्रामर वाला पोर्शन ऐसा है कि आप शायद 20 दिन में पूरा कंप्लीट तो नहीं कर सकते, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक ऐसे होते हैं जिसे आपको करना ही करना चाहिए। जैसे मेरे साथ हमें जो लगता है कि ये शायद इनके चांस ज़्यादा रहते हैं पूछे जाने की, जैसे सिंपल से पर नाउन प्रोनाउन ही तो आपको आने ही चाहिए, छोटे छोटे टॉपिक है। वर्ब वाला चैप्टर हो गया, टेंस का चैप्टर हो गया, प्रपोजिशन हो गया, तो एडजेक्टिव हो गया, एडवर्ब हो गया, ये कुछ टॉपिक ऐसे हैं जो जिसके सवाल एग्जाम में कहीं ना कहीं ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो आप ये अलग से कर सकते हो। बाकी कुछ आपने अगर पहले नोट्स बनाए हैं तो ठीक है, अगर आपके पास नोट्स हैं बहुत अच्छी बात है, नोट्स से आप जल्दी पढ़ सकते हो। या फिर अगर आपको मेरे नोट्स देखने हैं तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, वहां से मेरे नोट्स देख सकते हो। हमने अपने नोट्स बनाए थे तो वो नोट्स आपको मिल जाएंगे टेलीग्राम पर, तो वो आप देख सकते हो मेरे नोट्स, तो उससे अगर आप चाहो पढ़ने को पढ़ सकते हो। लेकिन अगर आपका आपके नोट्स है तो आप उससे ही तैयारी करो। तो इंग्लिश में वोकैब जितनी भी है आपने पढ़ी उसे रिवाइज करो और प्रीवियस ईयर की वोकैब पढ़ना स्टार्ट कर दो ज़्यादा से ज़्यादा। साथ में आपको ग्रामर भी पढ़नी है, ग्रामर में जो टॉपिक हमने आपको बताए वो सारे करने ही करने हैं हर हाल में, ठीक। उसके अलावा अगर आप टाइम मिल रहा करने का तो वो भी करते चलो। अब बात करते हैं जीएस की। तो जीएस ऐसा सब्जेक्ट है ना, किसी के तीस नंबर आ रहे हैं और क्या पता एग्जाम में दस नंबर आ जाए, तो जीएस का कोई कुछ कह नहीं सकता। लेकिन फिर भी कुछ चीज़ें ऐसी है जिसे पे आप काम करके अपने स्कोर को बढ़ा सकते हो। पहली चीज़, सब आखिरी के टाइम में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर आपके लिए कुछ है तो जीएस में वो होता है ARANT AFFAIRS। आपको ARANT AFFAIRS हर हाल में करने करने कम से कम छः महीने के करके जाना और कोशिश करना आप एक साल के करो, लेकिन छः अगर मान लो टाइम नहीं है, टाइम नहीं मिल पा रहा, आपने कभी किए नहीं इससे पहले, तो छः महीने का तो करके जाना ही जाना। इसके अलावा ARANT AFFAIRS आपको कहीं वीडियो वीडियो से नहीं पढ़ना, आपको पीडीएफ चाहिए होगी। तो आपको अगर कहीं से पीडीएफ मिल जाए छः महीने की या एक साल की तो उससे आपका काम चल सकता है। तो आप लोग बोलते हैं भैया कहाँ से करें, कहाँ से करें, तो इस बार वही व्यवस्था हमने आपके लिए कर दी है। रेमो सर का यूट्यूब चैनल है एग्जामो नाम का, अरे उन्होंने कुछ दिन पहले एक वीडियो डाली हो, उसमें उन्होंने फ्री पीडीएफ दी है हिंदी में भी और इंग्लिश में भी छः छः महीने की। तो उस वीडियो का लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप उस वीडियो को देखो और वो उन्होंने लिंक दे रखा है पीडीएफ का, उस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो और फ्री में आप अपनी ARANT AFFAIRS की तैयारी कर सकते हो। ध्यान रखना वो छः महीने का ARANT AFFAIRS उसमें दे रखा है, अगर आप उसे कंप्लीट कर लो तो पीछे के छः महीने का और भी कर सकते हो, लेकिन कंपलसरी है वो छः महीने का ARANT AFFAIRS जरूर करना। ये होगी बात ARANT AFFAIRS की। अगर आपने ARANT AFFAIRS अच्छे से किया तो चार पांच क्वेश्चन आपके तैयार हो गए, तो दस नंबर के आसपास जीके में आपके फिक्स हो गया। अब बात कर लेते हैं स्टैटिक जीके की। स्टैटिक जीके पूरी पढ़ना तो आसान नहीं है, लेकिन कुछ टॉपिक है जिसे आप पढ़ोगे तो वो कहीं ना कहीं ज़्यादा अच्छा स्कोर कर पाओगे। जैसे कौन कौन से वो टॉपिक है, मॉडर्न हिस्ट्री आपको अच्छे से करनी है, पॉलिटी आपको अच्छे से करनी है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, ये चीज़ें सबसे ज़्यादा करनी है। तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो उनका सिलेबस कम है, लेकिन एग्जाम में पाँच छः सवाल इनके आ जाते हैं, तो ये ज़रूर करना। मॉडर्न हिस्ट्री से सवाल ज़्यादा पूछे जाते हैं कहीं ना कहीं, तो वो भी आपको करनी है। पॉलिटी का सिलेबस भी कम है तो वो भी आप कंप्लीट करके जाना, इतना कंपलसरी कंप्लीट करके जाना। इसके अलावा इसके अलावा लूसेंट में कुछ चीज़ें दे रखी हैं, जैसे कि ऑथर के नाम पूछ दे आपसे कि इस बुक के राइटर कौन है, या फिर इस राइटर ने कौन सी बुक लिखी थी, ये डांस कहाँ पर होता है, ये छोटे छोटे टाइप के सवाल जो बनते हैं ये भी आप लूसेंट ने पीछे दे रखा वहां से कर सकते हो। इतना आप कम से कम करके जाना ही जाना जीएस के लिए। तो जीएस में इतना कर लोगे तो पच्चीस तीस नंबर तक आप ला सकते हो। बात करते हैं मैथ्स की। मैथ्स में कैसे करना है, देखो मैथ्स में आपको एक बात बता दें, अब पॉसिबल नहीं है कि आप पूरी मैथ्स कंप्लीट करो। अगर आपने अभी तक मैथ्स बिल्कुल टच नहीं की है, एक दो चैप्टर ही आपको आते हैं, फिर तो ये मान लो आपका सिलेक्शन पॉसिबल नहीं है, बिना मैथ्स के कुछ नहीं हो सकता। लेकिन अगर आपने मैथ्स थोड़ी बहुत भी पढ़ी हो, आपकी कंप्लीट है, तो अब मैथ्स में टाइम है रिवीजन करने का। और रिवीजन ऐसे नहीं होगा कि मान लो हम एक चैप्टर लेके बैठे हैं कि परसेंटेज के सौ सवाल लगा के परसेंटेज का रिवीजन कर रहे हैं। अब आपको मैथ का रिवीजन करना है चैप्टर वाइज की जगह सेट वाइज की, हमें एक सेट लगाते चले पच्चीस को मॉक टेस्ट तो आप डेली दे रहे हो, उसके अलावा भी आप चाहो तो सेट लगा सकते हो, अपनी गलतियां ढूंढ सकते हो। देखो एक रूल है पूरे एग्जाम का कि आपको अपनी गलतियों पे काम करना, आपको अपने वीक एरियाज पे काम करना। अगर आपने अपने वीक एरियाज पे काम कर लिया तो आपका सिलेक्शन पॉसिबल है। और मान लो आप क्या कर रहे हो कि जो चीज़ आपको आती है वही पढ़े जा रहे हो, परसेंटेज तो मैं अच्छे से आता है, हम डेली परसेंटेज के सवाल लगा रहे हो तो कोई फायदा नहीं है। आप परसेंटेज तो कर लोगे लेकिन बाकी सवाल गलत कर दोगे एग्जाम में। तो ये गलती आपको नहीं करनी। तो आपको करना क्या, अपने वीक एरियाज ढूंढने। जब आप मॉक टेस्ट दोगे, ठीक है, तो आपको पता चलेगा कि यार ज्योमेट्री हमें नहीं आती, यार प्रॉफिट लॉस के सवाल मेरे गलत हो रहे हैं। तो जो सवाल आपके गलत हो रहे हैं उस चैप्टर को एक दिन में खत्म कर दो, ऐसे करो। देखो 20 दिन आपके पास है और इस 20 दिन में आप बहुत कुछ इंप्रूव कर सकते हो अगर आप चाहोगे तो करना, ठीक है। आपको जो भी वीक एरियाज है उसे पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं है, उसका आपको एक अच्छे से ओवरव्यू लेना, एक रिवीजन करना, क्योंकि आपने पहले कभी ना कभी तो उसे पढ़ा ही होगा, तो वो आपका फास्ट हो जाएगा। बस आपको पता होना चाहिए, और सबको पता होता है लेकिन आदमी काम नहीं करता कि कौन सा चैप्टर मेरा वीक है। हमें डर लगता है कि ज्योमेट्री मेरी वीक है, एक काम करते हैं ज्योमेट्री के दो ही सवाल तो आएंगे एग्जाम में छोड़ देंगे, ये सोच हम लोग बना लेते हैं। अगर ये सोच आपके अंदर है तो दोस्त आप बहुत गलत ट्रैक पे जा रहे हो, ऐसे उधर आपको बिल्कुल नहीं जाना, ठीक। तो ये तो बात होगी चारों सब्जेक्ट की। इसके अलावा एक टिप आपको हम और देना चाहेंगे, देखो डेली मॉक टेस्ट आपको लगाने लगाने हैं। इसके अलावा आखिरी के दिनों में, आखिरी के जब 3-4 दिन बचे आपके एग्जाम में, ठीक है, उस समय आप चाहो तो मॉक देना बंद कर सकते हो, क्योंकि होता पता क्या है कि हम लोग मॉक देते हैं, बाई चांस एग्जाम के एक दो दिन पहले मॉक में मेरे नंबर कम आ गए तो हम अंदर से डिमोटिवेट होने लगते हैं कि यार बताओ यार उसके 150 आ रहे हैं, मेरे 110 ही आ रहे हैं, एग्जाम का कट ऑफ 140 जाता है, मेरा सिलेक्शन कैसे होगा। तो वो निगेटिविटी ना आए तो आखिरी के 3-4 दिन जब बचे तो जिस मॉक में आपके अच्छे नंबर आ जाए वहीं पर रुक जाना, उसके बाद मॉक टेस्ट मत देना, एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ एग्जाम सेंटर में जाना, ठीक है। इसके अलावा जब भी आपका फ्री टाइम हो उसमें आप क्विज जरूर देना। देखो जितने ज़्यादा आप क्विज दोगे उतना ज़्यादा आपका रिवीजन ही कहीं ना कहीं होगा। आप बहुत सारी ऐप है उनका क्विज दे सकते हो, अड्डा 24/7 के, Testbook के, उनके 5-10 क्वेश्चन के क्विज छोटे छोटे देते चलो, उससे एक आपका छोटा मोटा रिवीजन होता रहेगा कहीं ना कहीं, क्योंकि वो सारे क्विज लगभग लगभग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर पे ही बनाए जाते हैं। इस तरह अगर आप तैयारी करोगे तो गारंटी दे रहे हैं आखिरी के 20 दिनों में अगर आपका स्कोर 130 आ रहा है इस समय प्रेजेंट टाइम में तो आप 150 तक आराम से पहुंचा सकते हो। मतलब कहीं ना कहीं आपका इंप्रूवमेंट जरूर होगा अगर आप इन चीज़ों पर काम कर लोगे तो। तो इस वीडियो में इतना ही। हमें उम्मीद है आपको ये 20 दिन की प्लानिंग समझ में आई होगी कि कैसे आपको क्या पढ़ना है, क्या चीज़ें स्किप करनी है। हमें उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा और इस वीडियो से कहीं ना कहीं आपको हेल्प मिली होगी। अगर, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। हम अपने एक्सपीरियंस के जरिए जो भी होता है आप लोगों को गाइड करने की कोशिश करते हैं। बाकी नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पर चाहते हो वो भी आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। इसके अलावा Instagram पे हर संडे रात 9 बजे हम लाइव आते हैं, तो अगर आपके कुछ सवाल हो जो आप लाइव में पूछना चाहते हो तो आप Instagram ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ आगे हमसे पूछ सकते हो। इस वीडियो में इतना ही, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, मजा करो, ऐश करो, खुश रहो, खुश रखो, बाय।